नमस्कार, स्वागत है आप सभी का History 360 चैनल में। मैं रवि कोलरिया, हिस्ट्री लेक्चर राजस्थान से। आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा Dr Parmanand singh की पुस्तक इतिहास दर्शन का। इससे पहले मैं डॉक्टर झारखंड चौबे की इतिहास दर्शन का रिव्यू कर चुका हूं और इतिहास लेखन की एक ई श्रीधरन की पुस्तक आती है हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में, उसका भी मैं रिव्यू कर चुका हूँ। आज बात करेंगे Dr Parmanand singh की पुस्तक के बारे में, किस प्रकार का कंटेंट इसमें दिया गया है, क्या क्या टॉपिक्स दिए गए हैं और इसका प्राइस कितना है। तो इसकी प्राइस की बात करें तो टू सेवेंटी फाइव रुपीज़ लिख रखा है। हालांकि ऑफलाइन मार्केट की प्राइस का मुझे अंदाज़ा नहीं रहता क्योंकि मैं एक छोटे कस्बे में रहता हूं, यहां पर इस प्रकार की पुस्तकें नहीं मिलती हैं। तो मैंने अमेजोन से परचेज किया था टू फोर्टी रुपीज़ में। आज भी मैंने देखा, आज डिलीवरी चार्जेस भी नहीं थे इसमें प्राइम पर, और दो सौ चालीस रुपये में ही मिल रही थी। लगभग तीन सौ पचहत्तर पेज की पुस्तक है, उसमें से आप यदि संदर्भ ग्रंथों की सूची हटा दें तो तीन सौ पचास पेज की पुस्तक है, लगभग उतनी ही है जितनी डॉक्टर झारखंड चौबे वाली आती है। ये जरूर है कि इसमें टॉपिक्स झारखंड चौबे से थोड़े से ज़्यादा दे रखे हैं। जैसे मैं अभी आपको इसकी विषय सूची दिखाऊं तो देखिए, इतिहास की अवधारणा से शुरुआत है, इतिहास चिंतन की परंपरा का विकास। मैं सिर्फ टॉपिक्स बता रहा हूं आपको, सब टॉपिक्स आप इसमें देख सकते हैं। इतिहास की व्युत्पत्ति, अर्थ एवं परिभाषा, इतिहास की प्रकृति एवं प्रवृत्ति, इतिहास का क्षेत्र विस्तार, इतिहास का अध्ययन, इतिहासकार का शिल्प। उसके बाद में प्रमुख भारतीय इतिहासकारों में कौन-कौन से दे रखे हैं आप देख सकते हैं, क्योंकि एग्जाम में एक सब इस प्रकार के टॉपिक्स लिखे हुए आते हैं कि कौन-कौन से इतिहासकार हैं। तो आपका जो भी स्टेट में हो, किसी assistant professor का एग्जाम हो या नेट जेआरएफ के अकॉर्डिंग आप इसमें देख सकते हैं। प्रमुख पाश्चात्य इतिहासकारों में देखिए आप, Herder, Hegel, Mill, Ranke, Cunningham, Marx, Smith, Spengler, Toynbee, Collingwood, John Dewey और हेलेट कार दे रखा है। उसके बाद में देखिए इतिहासवाद और इतिहास दर्शन, इसमें सारे टॉपिक्स दे रखे हैं, लेकिन दे बहुत छोटे-छोटे रखे हैं। इसका मैं आपको दिखाऊंगा, देखिए अभी बीच में दिखा देता हूँ, एक सौ इक्यानवे नंबर पेज पर। ये देखिए बहुत ही शॉर्ट में उपनिवेशवाद, कारणतावाद, कालवाद, द्वंद्ववाद, नियतिवाद शॉर्ट में दिए गए हैं, थोड़े से कुछ एक दो ठीक दिए गए हैं, बाकी बहुत ही छोटे दिए गए हैं। उसके बाद में इतिहास दर्शन, परिकल्पनात्मक इतिहास दर्शन और विश्लेषणात्मक इतिहास दर्शन, ये तो काफ़ी चर्चित रहे हैं क्योंकि राजस्थान में assistant professor के एग्जाम में पहली बार इनको शामिल किया गया। तो ये आप देख सकते हैं दो सौ पैंतीस नंबर पेज पर मैं आपको दिखाऊं कि कितना मैटर इनके अंदर दिया गया है, बहुत ही शॉर्ट में दिया गया है ये भी। ये आप देख सकते हैं परिकल्पनात्मक इतिहास दर्शन ये दिया गया है, और उसके बाद में ये चार पेज दिए गए हैं इसके, साढ़े तीन पेज। फिर विश्लेषणात्मक इतिहास दर्शन लगभग दो ढाई पेज में दिया गया है, ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर खत्म हो जाता है। इसके अलावा बाद के जो टॉपिक्स हैं देखिए, इतिहास दर्शन के सूत्र एवं सिद्धांत, व्यक्ति, प्रगति, कारणता और वस्तुनिष्ठता। इसके बाद में इतिहास में आकस्मिकता, अवश्यंभाविता, अनिवार्यता, फिर गवेषणा वाला टॉपिक है। और उसके बाद में देखिए गवेषणा चल रहा है, साक्ष्यकार, ऐतिहासिक व अन्य साक्ष्यों में अंतर, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद में व्याख्या दे रखी है, पक्षपात एवं न्याय, न्यायकर्ता, न्यायाधीश, इतिहासकार, और उसके बाद में संदर्भ ग्रंथों की सूची।
अब इसमें जो भी टॉपिक्स दिए गए हैं यदि उनकी झारखंड चौबे से तुलना करेंगे तो टॉपिक्स आपको थोड़े झारखंड चौबे में कम मिलेंगे। जैसे प्रमुख भारतीय इतिहासकार ये जो या जो पाश्चात्य इतिहासकार है उनमें भी उनमें बहुत सी कम का विवरण दे रखा है, तो उस प्रकार के टॉपिक्स आपको उसमें नहीं मिलेंगे। लेकिन जो भी टॉपिक्स दिए गए हैं वो डिटेल में दिए गए हैं और समझने के लिए वो बुक ज़्यादा इजी है। यदि आपको इतिहास दर्शन की और इतिहास लेखन की बेसिक जानकारी नहीं है तो आप Dr Parmanand singh की पुस्तक पढ़ते समय आपको दिक्कत पेश आएगी। आप थोड़ा रटने का प्रयास ज़्यादा करेंगे क्योंकि आपका जो बेस है वो क्लियर है नहीं और इसमें शॉर्ट में दिया गया है तो उसका जो कॉन्सेप्ट है वो आपको समझ में नहीं आएगा, तो ये एक दिक्कत आ सकती है। लेकिन यदि आपने पहले इतिहास लेखन या दर्शन थोड़ा बहुत पढ़ा हुआ है या आपके पास कोई दूसरी बुक है तो आप इसको पढ़ सकते हैं। एग्जाम के दृष्टिकोण से मुख्य मुख्य पॉइंट आपको इसमें मिल जाएंगे। लेकिन ज़्यादा अच्छी मुझे इसलिए नहीं लगी क्योंकि मैं, आप सभी जानते हैं कि मैं जो सभी काल की बुक्स हैं या किसी भी प्रकार की बुक्स हैं, क्योंकि बुक रिव्यूज़ ही मैं ज़्यादा करता हूँ, तो मैं डिटेल में ही बुक को पढ़ना पसंद करता हूँ। तो ये पुस्तक खराबी कुछ भी नहीं है इसमें, हर पुस्तक की अपनी अपनी अलग अलग खासियत होती है। ये पुस्तक ज़्यादा टॉपिक्स को कवर करती है, लगभग उतने ही पेज झारखंड चौबे की पुस्तक में हैं जितने परमानंद सिंह में हैं, लेकिन इसमें टॉपिक ज़्यादा हैं तो निश्चित रूप से विवरण भी कम ही मिलेगा। तो ये आप पर निर्भर करता है कि आपको किस प्रकार की पुस्तक चाहिए और आपके स्टेट के assistant professor के एग्जाम में या सेट वगैरह के एग्जाम में किस प्रकार के टॉपिक शामिल किए गए हैं, क्या वो उनको कवर करती है या नहीं करती है। तो ये था मेरा रिव्यू इतिहास दर्शन Dr Parmanand singh की पुस्तक का। यदि आप थोड़ा-थोड़ा किस सभी टॉपिक्स के बारे में जानना चाहते हैं तो आप Dr Parmanand singh की पुस्तक के साथ जा सकते हैं। यदि आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो आप डॉक्टर झारखंड चौबे की जो इतिहास दर्शन है वो पढ़ सकते हैं। ज़्यादा डिटेल उसमें भी नहीं है, लेकिन इससे ज़्यादा बेहतर तरीके से उसमें एक्सप्लेन किया गया है। तो डॉक्टर झारखंड चौबे मेरे, मेरे लिए ज़्यादा बेहतर है इतिहास दर्शन परमानंद सिंह की तुलना में। धन्यवाद।